पॉली इथिलीन नॉर्मली इथिलीन मोनुमर को पॉलिमराइज करने से बनता है अब यहां हम देख रहे हैं कि यह जो इथिलीन मोनुमर है इसको इसके कंडिशन से अगर हम चेंज करने जैसे कि अब यहां ले ले 250 डिरी सेंटिग्री अगर टेंप्रेचर हो और जो कोरिस्पोंडिंग प्रेशर हो पॉलिमराइजसन के से में वह हो more than 1000 इत्मस्फिर इत्मस्फिरिक प्रेशर उसकेस में जो पॉलिमर बढ़ेगा वह कहलाता है या लो डेंस्टी पॉलिएथलीन या लडी पीई जबकि यहीं अगर हम कंडिशन चेंज कर दें टेंप्रेचर इसका डिफाइन करें 50 to 70 डिरी सेंटिग्री और यह जो प्रेशर है वो हम रख रहा है 4 to 10 atmospheric pressure उसकेस में जो पॉलिमर बनेगा पॉलिमराइज होके वो होगा हाई डेंस्टी पॉलिएथलीन अब आईए जानते हैं कि लो डेंस्टी पॉलिएथलीन हाई डेंस्टी पॉलिएथलीन में क्या डिफरेंस है जैसा कि नाम से ही यहां लगता है कि यह इसकी डेंस्टी इसकेस में क्या होगी लो होगी यह हम लिख सकते हैं डेंस्टी इस लो और यह जो डेंस्टी होती है यह लगवग 0.9 ग्राम्स पर सीसी के एक्विवेलेंट होती है इस केस में अगर हम लें हाई डेंस्टी पॉलिएथलीन के केस में यहां पर बसकत कें, density is high और यह जो density है, यह लगभग 0.95 ग्राम्स पर सीसी के equivalent होती है second अगर हम difference लें दोनों में तो यह होगा, crystallinity, इस case में low density के case में जो crystallinity होती है, वो low होती है low crystalline और यह जो low crystallinity है, यह लगभग around 40% के range में होती है जबकि यह जो high density polythylene है, इस case में crystallinity जो होगी, वो high होगी और यह होती है, 90% के range में यहां softening temperature जो है, वो भी different है दोनों का यह है, around 120 degree centigrade low density polyethylene के case में, जबकि high density polyethylene के case में यह softening temperature रेंज करता है, 145 degree centigrade यह एक बहुत ही अच्छा इंसुलेटर है, electricity का इसके अलाबा, जो normal properties पाई जाती है इन दोनों, mellow density polyethylene और high density polyethylene में कि यह acids और alkali, यह सभी जो chemicals होते हैं, इनके, इनसे resistant होते हैं यह जो crystallinity है, high density polyethylene की, यह use कियाती है उन cases में, जहां हमें कुछ toughness की जगुरत होती है, जैसे हमें पता है कि low density polyethylene, normal polyethylene जो हम use करते हैं, वहां use कियाता है, जबकि packaging के रिए अच्छे quality के जो polyethylene यूज कियाते हैं, वह सभी होते हैं, high density polyethylene polyethylene के uses अगर हम देखें, यह हम कह सकते हैं कि यह use कियाता है, bottle caps बनाने में, bottle caps, twice, twice बनाने में use कियाता है, इसके लाब major यह use है, उसका यह है, seeds for packaging, seeds for packaging, और poly bags में पता ही है, poly bags में, normally हम polyethylene का use करते हैं, और उसके नाम पूर्ण का नाम भी, जिसे हम polyethylene इसलिए कहते हैं, polyethylene से वह derive हुआ है,